क्यूं आप आलसियों की तरह पढ़े हो गयों? क्यूं आपके अंदर एनरजी नहीं है? हर वक्त क्यूं लगता है आपको की आपके अंदर का जोज जो है वो खत्म हो चुका है? प्रैक्टिकली हम बात करते हैं देखिए जिस तरह हम पठाके में बारूद होता है अब पठाक अगर ऐसे ही रखा वाए फिर तो फटेगा नहीं है उसे चाहिए कि कोई उसकी बत्ती में आग लगाए एक चिंगारी उसे मिल जाए बस फिर उफटेगा और ऐसा फटेगा की सब के कान सुनो जाएंगे आप भी उसी पठाके की तरह हो हम सब के अंदर वो पारूद वो एनर्ची चोष शुनून आग इस लेवल का पोटेंचल हम सब के अंदर है हम सोच भी ने सकते और जब तक चिंगारी नहीं मिलेगी वो आग नहीं मिलेगी तब तक ये सारी चीज़े अंदर के अंदर दभी रजाएगी कुछ काम नहीं आएगी अब सवाल आता है कि यह चिंगारी क्या है जिस इनसान को अपनी चिंगारी मिल गए न समझा — इसकी जिंदगी बदल गगी आलस क्या होता है, वग इनसान भूल जाएगा जिसे यह चिंगारी मिल गई मैं आपको एक और एक्जाम्पल देता हूँ फिर हम बात करते हैं दूत को आप गेस परक दो उसे आग मिलेगी वो बलना शुरू हो जाएगा आग नहीं मिलेगी वो ऐसा कैसा रखा रहे जाएगा फट जाएगा सड जाएगा आपकी जिंदगी में भी अगर वो आग नहीं वो चिंगारी नहीं है तो आप भी सर जाओगे इसे किसी फट जाओ अब फिर से याँ पर सवाल आता है कि वो आग है क्या वो चिंगारी क्या है आप सब के अंदर से यावाज आ रहे हैं कि जल्दी बता वो चिंगारी है क्या किरकार वो चिंगारी वो आग है परपस लाइफ का परपस जिंदेगी का उतेश अगर मैं दस लोगों से बुछ हूँ What is the purpose of your life तो उनमें से नो लोगों के पास इस सवाल का कोई जवाब भी नहीं होगा और ये नो लोग वहीं लोग होंगे जिनका इस दुनिया में होना है फिर ना होना बराबर है वो लोग खुद पर कितना ही pressure डाल ले वो energy उनके अंदर से नहीं निकल पाएगी वो चाहते हो तो है कुछ करना पर वो नहीं कर पाएगे दोट को कितना ही धूप में रख लो वो नहीं उबलेगा जब तक उसको आग नहीं मिलेगी पर बस चाहिए जिनकी में और सिर्थ दिखावा करने के लिए नहीं बलकि अंदर से हमारे अंदर से होना चाहिए कि यार इस फिल्ड में मुझे बैस बना है बैस नहीं तो कम से कम इस लिवल पर तो जाना है और किसी भी हाल में जाना है मेरी जिन्दगी में कुछ नहीं तो ये एक काम तो मुझे अपनी लाइफ में करना है किसी भी हाल में करना है, चाहिए कुछ भी हो जाए, मुझे ये काम तो करना ही है, और जब आपके दिल से इसी कोई आवाज आईगी ना, एनरजी फोट फोट कर आपके अंदर से बहार निकल रहे होगी, आलस क्या होता है आप भूल जाओगे, आलस करने का, टाइम बेस्ट कर कर जाओगे, वो डिजायर वो अंदर की जो आवाज है ना, वो आपसे वो काम करवा लेगी, आपका परपस आपसे ऐसे से काम करवा लेगा ना, आप सोच भी नहीं सकते, मतलब जो आपके लिए इंपोसिबल है, वो पोसिबल बना देगा आपका परपस, अगर मैं अपनी तो आपको हर वक्त अंदर ये अंदर एक जोल मचेगी, पिन पानी मश्दीक तरह आप तरफोगे, आपका मायन कहेगा कि इस परपस को हासिल करने के लिए मुझे ये करना पड़ेगा, मैं करूंगा, एसा करना पड़ेगा, ये छोड़ना पड़ेगा, ये अपनाना खुद के अंदर जाको, पूछो अपने आप से कि किस चीज में मैं बेतर हूँ, किस चीज में मैं फोर सकता हूँ, किस चीज के लिए मैं बना हुआ, अगर जवाब नहीं मिले, खुद के अंदर कुछ भी ना मिले, आपने अपनी जिन्दगी में आच तरह कुछ किया ही नह है तो करो एक्स्प्लोर करो इस दुनिया को नए नए लोगों से मिलो नए नए जगह ओपर जाओ जितना हो सके उतना सीखने की कोशिश करो एक टाइम आएगा अगर आपके अंदर से यह सवाल निकल रहा ना की मेरे जिंद्धी का परपस मझे चानना है तो जिदि फिर आपको इसस सवाल का जव्आ जपर जरूर देगी और जीज दिन आपको अपनी लाइफ का purpose भी और आप जो भी लोग इस वीडियो को देख रहो आपकी लाइफ में अगर पहले से ही purpose है तो मैं guarantee क्सात किया सकता हूँ कि हर उस इन्सान ने मेरी हर बास से connect किया होगा जिसकी life में purpose होगा अगर connect किया है तो comment box में यह ज़रूर लिखना और आपकी life का परपस क्या है मुझे कोमेंट करकर ज़रूर बताएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोलें क्योंकि आपके सपनों में जान डालने का ठेका मैंने ले रखाएं और अगली वीडियो को मिश ना करने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें मैं आप से मिलूँगा अगल